नमस्का इन खबर में आपका स्वागत आम चुनाव 2024 में उत्तर प्रदेश से ही होकर के दिल्ली करास्ता चाहेगा ये सब को पता है लेकिन जिस तरीके से समाजवादी पार्टी और राष्ट्री लोग दल ने पिछले दिनों साथ सीटों पे समझावता होने की बात कहिती देने की बात हुए थी लेकिन अब उसमें पेंच फंस गया है और इधर जैन चौधरी के बारे में खबर आ रही है कि बीजेपी के बरिश निताओं से उनकी बात हुई है और डील पक्की हो गई है चार सीटे बीजेपी दे रही है जैन चौधरी को लड़ने के लिए जिन चार सीटों की बात हुई है वो हैं बागपत कहराना मतुरा और अम्रोहा खबर आ रही है कि अखलेस यादों से जैन चौधरी के इसलिए मन मुटाव चल रहता है बेसक वो मान गए थे क्योंकि साथ सीटे अखलेस यादों ने देने कर तो बाइदा कर दिया था क्योंकि वो वो यह कह रहे हैं कि उमिद्वार आपका रहेगा और निसान हमारा रहेगा आपको याद है ना ओपी राजभर इस बात का बहुत पहले खुलासा कर चुके हैं कि अखलेस यादों ने उनके साथ भी यही खेल किया था लास्ट तक वो सीटे नहीं क्लियर कर रहे थे कौन कौ लोग भी उनके थी और उनसे मनमुटा हो गया था वही बात आ रही है कि आरेल्डी के साथ भी अखलेस यादों को दिक्कत हो रही है और जयन चौद्री अखलेस यादों से नाराज पहले से भी नाराजगी खबरे रहे रहे हैं तो राजसभा में उन्होंने भेज दिया इस दुनिया में नहीं रहे यह मुलायम सिंग यादों तो पहली बार जब मुलायम सिंग यादों मुख्य मंत्री बने थे तो सेक्रेट वोटिंग भी थी और उस वोटिंग में किसी तरीके से अजीद चौद्री अजीद सिंग को पच्छाड करके मुलायम सिंग यादों जीत रहें बड़े किसान नेता माने जाते हैं और यह सब लोग उनके सीज्ट लेकिन उनकी राजनीतिक विरासत किस के पास जाएगे कि दोनों परिवारों को देखेंगे दोनों की राजनीत को देखेंगे तो बिसक थोड़े समय के लिए आपस में समझाता हो जाए राजनीत है मजबूरी में समझाता करना पड़ता है संभावनाओं का खेल है लेकिन जयन्त चौधरी की अखले स्यादों से पट नहीं रही लिहाजा वो पहले भी हारेलडी बीजेपी के साथ रह चुकी है उधर जा सकते हैं इधर देश में जो राम्मय महौल बना है और जो आभा मंडल प्रभाव मंडल बना है बीजेपी और प्या मोदी के लिए जिस तरीके से महौल बना है उसके बाद बड़े-बड़े दल सोचने को मजबूर हो गए है कि इंडी गटबंधन के साथ रहना है या जुदा हो जाना है जैसे ही इसको लेकर के और अपडेट मिलेगा आपसे साधा करेंगे रहेन बेकबर देखते रहें इनकाबर थैंक्यू